और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज चैत्र कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि दिन बुधवार है। एकादशी तिथि आज देर रात दो बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। आज दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट तक साध्य योग रहेगा। साध्य योग के दौरान विद्या प्राप्त करने में सफलता प्राप्त होती है। अगर आप कोई कार्य सीखना चाहते हैं तो इस योग में सीख सकते हैं। साथ ही आज देर रात तीन बजकर तैंतीस मिनट तक धनिष्ठा नक्षत्र भी रहेगा। सत्ताईस नक्षत्रों की श्रेणी में से धनिष्ठा को तेईसवां नक्षत्र माना जाता है। धनिष्ठा का अर्थ होता है सबसे धनवान। धनिष्ठा नक्षत्र को सुख समृद्धि तथा मान प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है। धनिष्ठा नक्षत्र व्यावहारिक कौशल और ऊर्जा से भरपूर रहता है। धनिष्ठा नक्षत्र के पहले दो चरण मकर राशि में आते हैं और आखिरी दो चरण कुंभ राशि में आते हैं। लिहाजा धनिष्ठा नक्षत्र का मकर और कुंभ राशि पर प्रभाव रहता है। इस नक्षत्र के स्वामी मंगल हैं तथा इसका प्रतीक चिन्ह ढोल या मृदंग को माना जाता है। जबकि इस नक्षत्र का संबंध शमी के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म धनिष्ठा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को धनिष्ठा नक्षत्र के दौरान आज शमी के पेड़ की पूजा करनी चाहिए, उसे नमस्कार करना चाहिए। साथ ही शमी के पेड़ को कभी भी किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको विशेष शुभ फलों की प्राप्ति होगी। इसके साथ ही आज दोपहर तीन बजे से पंचक शुरू हो जाएंगे, जो कि बारह अप्रैल की दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होंगे। आप जानते हैं कि धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्वा भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद और रेवती, इन पांच नक्षत्रों को पंचक कहा जाता है। इस दौरान चंद्रमा कुंभ और मीन राशि में गोचर करते हैं। इस दौरान कुछ शुभ कार्य करने की मनाही होती है, जैसे लकड़ी इकट्ठी करना, घास इकट्ठी करना, चारपाई बनाना, खरीदना, घर में वुड वर्क कराना या दक्षिण दिशा की यात्रा बड़ी अशुभ मानी जाती है। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले साध्य योग, धनिष्ठा नक्षत्र और पंचक की। और अब बात करते हैं आज के दिन Papmochani Ekadashi की। आप जानते हैं कि हर चैत्र कृष्ण पक्ष की एकादशी को Papmochani ekadashi का व्रत करने का विधान है। आज चैत्र कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, लिहाजा आज Papmochani ekadashi व्रत किया जाएगा। वैसे तो देखो, एक बात याद दिला दें कि एकाद-, कृष्ण एकादशी का व्रत गृहस्थ लोग नहीं करते। अब जिनको करना उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो वैसे तो साल भर में चौबीस एकादशियां पड़ती हैं, जब जब अधिक मास या मल मास आता है तो इनकी संख्या बढ़ के छब्बीस हो जाती है। वर्ष भर की सभी एकादशियों का व्रत भगवान विष्णु के निमित्त किया जाता है। एकादशी व्रत में श्री विष्णु की पूजा अर्चना करने और उनके निमित्त कुछ उपाय करने से आपको विशेष रूप से लाभ मिलेगा, आपको बिजनेस में प्रॉफिट मिलेगा, आपका फंसा हुआ पैसा जल्दी ही आपको वापस मिलेगा, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, आपको नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, आपके दाम्पत्य जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर होंगी और आपके रिश्ते में फिर से मधुरता बढ़ने लगेगी। साथ ही आपके और आपके परिवार का स्वास्थ्य बेहतर होगा। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं आज Papmochani ekadashi के दिन किए जाने वाले विशेष उपायों की। अगर आप गृहस्थ हैं और व्रत नहीं करना है क्योंकि कृष्ण पक्ष की है, तो उपाय तो आप कर ही सकते हैं। तो अगर आपके बिजनेस को किसी की बुरी नज़र लग गई है तो उसके कारण बिजनेस में प्रॉफिट कम हो गया है, तो आज आप 11 गोमती चक्र और 3 छोटे एकाक्षी नारियल लीजिए, इन्हें मंदिर में स्थापित करके इनकी धूप दीप आदि से पूजा करें और पूजा के बाद एक पीले रंग के कपड़े में गोमती चक्र और एकाक्षी नारियल बांधकर अपने ऑफिस या दुकान के मुख्य द्वार पर लटका दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनेस में प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। अगर आपका पैसा अपने ही किसी जान पहचान वाले के यहाँ फंस गया है और अब वो आपको पैसा वापस देने का नाम नहीं ले रहा है और आप भी उससे पैसा मांगने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं, वो ठीक है, रिलेशंस होते हैं, डर लगता है कि रिलेशन ना ख़राब हो जाए, तो आज आप एक गोमती चक्र लीजिए और शाम के समय अंधेरा होने पर किसी वीरानी जगह में या घर के बाहर खाली पड़ी जगह पर जाकर एक गड्ढा खोदिए और श्री विष्णु का नाम लेते हुए गोमती चक्र को उस गड्ढे में दबा दें। भगवान से प्रार्थना करें कि वो आप व्यक्ति आपका पैसा लौटा दे। आज ऐसा करने से आपका रुका हुआ पैसा प्रभु ने चाहा तो बहुत जल्दी वापस मिलेगा। और अगर आप अपने घर, ऑफिस या दुकान की आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाना चाहते हैं तो आज आप एक छोटा सा पीला कपड़ा और 11 गोमती चक्र लीजिए। अब उस पीले कपड़े को मंदिर में माँ लक्ष्मी के आगे रख दें, उस पर एक एक गोमती चक्र मंत्र बोलते हुए रखते जाएं। एक गोमती चक्र पीले कपड़े पर रखें और मंत्र कहिए, ओम नारायणाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम नारायणाय नमः। इस तरह बाकी गोमती चक्र भी रखते जाइए। हर बार कहिए ओम नारायणाय नमः। अब धूप दीप आदि से विधिपूर्वक श्री विष्णु माता लक्ष्मी के और मंदिर में रख के गोमती चक्र की पूजा करें। पूजा के बाद उन गोमती चक्रों को वहीं रखा रहने दें और अगले दिन उनमें से 5 गोमती चक्र को अपने घर की तिजोरी में, 5 गोमती चक्र को अपने दुकान या ऑफिस की तिजोरी में और आखिरी बचे हुए गोमती चक्र को उसी पीले कपड़े में बांधकर मंदिर में रख दें, घर के मंदिर में, घर के मंदिर में। आज ऐसा करने से आपके घर, ऑफिस और दुकान की आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। अगर आप जॉब में प्रमोशन चाहते हैं तो आज के दिन एक कच्चा जटा वाला नारियल और 8 बादाम लेकर भगवान विष्णु के मंदिर में चढ़ा दें। ऐसा करने से आपके नौकरी में प्रमोशन के चांसेस ब्राइट हो जाएंगे। अगर किसी दूसरे व्यक्ति के कारण आपके दाम्पत्य रिश्तों में परेशानी चल रही है, बात-बात पर झगड़े होते रहते हैं, तो आज आप स्नान के बाद अपने घर में ही भगवान विष्णु की प्रतिमा या मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। साथ ही एक लोटे या गिलास में जल भरकर रख लें और उसमें थोड़ा गुड़ और लाल फूल डाल दें। अब भगवान विष्णु के मंत्र ओम नारायणाय नमः का कम से कम एक माला जप करें। जाप के बाद भगवान से दोनों हाथ जोड़कर अपने रिश्ते में चल रही परेशानी को दूर करने के लिए प्रार्थना करें और जाप के समय रखे हुए जल को पीपल की जड़ में चढ़ा दें। आज ऐसा करने से आपके दाम्पत्य रिश्तों में चल रही परेशानियां समाप्त होंगी। अगर आपका जीवन साथी आपसे ठीक से बात नहीं करता, आपसे कटा-कटा सा रहता है, तो आज आप एक पीपल का पत्ता लेकर उसे साफ पानी से धो लें और उस पर लाल रोली से श्री लिखकर भगवान विष्णु को अर्पित करें। श्री, उसमें अंक की बिंदी लगा देंगे तो श्री लक्ष्मी बीज बन जाएगा।
और अपने रिश्ते की मधुरता को बनाए रखने के लिए भगवान से प्रार्थना करिए कि आपके बीच कभी कोई अनबन न हो। आज के दिन ऐसा करने से जीवन साथी के साथ रिश्तों में मधुरता आएगी। अगर आपको लगता है कि आपका पति या आपकी पत्नी अब आपसे पहले जैसा प्यार नहीं करते या आपके रिश्ते में पहले पहले जैसी मिठास नहीं रही, तो आज आप केले के पेड़ की धूप, दीप, रोली, चावल आदि से पूजा करें और भगवान विष्णु को केसर मिला हुआ दूध अर्पित करें और 20 मिनट बाद उस प्रसाद को पी लें। आज के दिन ऐसा करने से पति पत्नी के बीच रिश्तों में मिठास बढ़ेगी। अगर आप अपने और अपने परिवार का स्वास्थ्य बेहतर बनाना चाहते हैं तो आज शाम के समय तुलसी के पौधे के नीचे गाय के घी का एक दीपक जलाएँ और भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए तुलसी के पौधे की सात परिक्रमा करें। आज ऐसा करने से आपके और आपके परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। अगर आप दूसरों की भीड़ में अपनी एक अलग पहचान बनाना चाहते हैं और समाज में अपना रुतबा बढ़ाना चाहते हैं, ज़माने की भीड़ में अलग दिखना चाहते हैं, तो आज आप मंदिर जाकर श्री विष्णु को एक बहुत ही अच्छी खुशबू वाला इत्र अर्पित करें और अर्पित करने के बाद भगवान के चरण स्पर्श करके उसी इत्र में से थोड़ा सा इत्र अपने भी लगा लें। आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग ही, आपका एक अलग ही रुतबा और एक पहचान बनेगी। और अगर आप अपने वैवाहिक जीवन को सुखद बनाना चाहते हैं तो आज एक लोटे में जल डालकर उसमें थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी मिलाएँ और उसमें एक सिक्का डालकर अपने ऊपर से सात बार उतारकर बहते पानी में बहा दें। आज के दिन ऐसा करने से आपका वैवाहिक जीवन सुखद बना रहेगा। आज ऐसा करने से आपका वैवाहिक जीवन निश्चित ही सुखद बना रहेगा। और अगर आप अपने अंदर सकारात्मक विचारों का समावेश करना चाहते हैं, नकारात्मकता से दूर जाना चाहते हैं, पॉजिटिविटी प्रिवेल कराना चाहते हैं, तो उसके लिए आज भगवान नारायण को केसर मिले दूध का भोग लगाएँ और शाम के समय मंदिर में घी का दीपक जलाकर श्री विष्णु की आरती करें। आज ऐसा करने से आपके अंदर सकारात्मक विचारों का समावेश होगा। अगर आप अपने घर की सुख शांति और जीवन में तरक्की बनाए रखना चाहते हैं तो आज एकादशी के दिन रात के समय भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए भजन कीर्तन करें। कहते हैं एकादशी की रात को जागकर भगवान का ध्यान करने से हजार वर्षों तक की गई तपस्या का फल प्राप्त होता है। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर की सुख शांति बनी रहेगी, साथ ही जीवन में तरक्की भी होगी। तो ये थी चर्चा आज Papmochani Ekadashi, साध्य योग, धनिष्ठा नक्षत्र और पंचक के बारे में। आज के दिन आपको विभिन्न शुभ फलों की प्राप्ति के लिए कौन-कौन से उपाय करने चाहिए, आज हमने इसकी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर इनका फायदा जरूर उठाएंगे।
अब IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।